Hello everyone, welcome to my channel. और ये सुबह के बज रहे हैं ग्यारह और यहाँ मॉर्निंग का सारा काम काज क्लीनिंग उनिंग सब ख़त्म करके नहा के पूजा पाठ सब कुछ हो गया और मैं किचन में आई हूँ ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो ब्रेकफास्ट से पहले ना आज मैं दोपहर में बनाने वाली थी पालक पनीर, जिसके लिए मैंने पालक को साफ़ करके बॉयल करके रख लिया ठंडा होने के लिए। ठंडा हो जाएगा तो उसको मैं इसका पेस्ट बनाऊँगी, पीसूँगी मिक्सर ग्राइंडर में जाल डाल के। तो उससे पहले मैं यहाँ पे पहले ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ, ब्रेकफास्ट कर भी लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं खाना बनाऊँगी। दोपहर में पालक पनीर बनाने वाली हूँ तो ये उसी की थोड़ी सी तैयारी करके मैं रख दी हूँ। तो ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ मैं यहाँ पे सैंडविच, वेज सैंडविच। ऐसे ना ऐसा नहीं कि ग्यारह बजे सब भूखे बैठे हुए, मैं तो बस पूजा वूजा की हूँ तो अब खा रही हूँ, लेकिन बच्चे लोगों ने कुछ कुछ नाश्ता कर रखा था तो इसलिए वो लोग अभी भूख नहीं था, लेकिन उन्होंने कहा कि अब खाएंगे, भूख लग चुका है। तो मैं यहाँ पे सिंपल तरीके से सैंडविच बना रही हूँ। जैसे कि ये सैंडविच ना बहुत जल्दी बन जाता है, इसलिए मैं ज़्यादातर यही सही वाला बनाती हूँ। मतलब कैप्सिकम, खीरा, प्याज सबको चॉप पर मैं चॉप कर देती हूँ। उसके बाद उसमें मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, नमक, सॉस सब कुछ दे के मिक्स कर दिया। और उसके बाद ब्रेड का स्लाइस लिया, उसमें मैंने मेयोनीज़ लगाया है, उसमें स्टफिंग डाला और उसके बाद ऊपर से चीज़ डाला। और कुछ चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस सैंडविच बन के हो गया तैयार, एकदम झटपट झटपट बहुत जल्दी बन जाता है और बच्चे पसंद भी करते हैं ना, तो फिर जल्दबाजी में मैं ऐसे ही वाला सैंडविच बनाती हूँ। ज़्यादातर मैं ऐसे ही सैंडविच बनाती हूँ क्योंकि ये जल्दी बनने वाला है, काफ़ी जल्दी बन जाता है और बच्चे भी खुश। और चीज़ भी घर में था ही, तो फिर चीज़ डालने के बाद तो ऐसे भी किसी भी सैंडविच का तो टेस्ट एकदम चेंज हो जाता है, अच्छा भी लगता है। बच्चे तो ऐसे भी चीज़ बहुत पसंद करते हैं। तो ये देखिए सैंडविच बन के हो गया तैयार। मैं पहले बच्चों को दे तो फिर मैं अपने लिए बनाती। तो उसके बाद बच्चों को दिया, बच्चों ने खाया, मैंने अपने लिए बनाया, मैंने भी खाया। उसके ये काफ़ी देर बाद का है, करीबन यहाँ पे बारह से ऊपर ही हो रहा था जो मैं यहाँ पे खाना बनाने आई हूँ। तो तैयारी भी मैंने कर लिया था, ऐसे पनीर को कट करके हल्का मैंने फ्राई कर लिया। उसके बाद मिर्च और लहसुन को मैंने चॉप करके रखा हुआ, चॉप नहीं किया मैंने, कूटा है। और उसके बाद जो पालक मैंने जो बॉयल करके रखा था उसको भी मैंने मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है, प्याज कट कर लिया, मतलब सारा तैयारी करके मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ मैं बस शुरू कर रही हूँ। यहाँ तानिया जो है ये बना रही है नींबू पानी। गर्मी बहुत ज़्यादा है ना, तो नींबू पानी दिन भर मेरा चलते ही रहता है, हम लोग पीते ही रहते हैं ना, राहत मिलती है, क्या करें ना, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और तृप्तानिया तो रूह अफ़ज़ा वगैरह पी लेती है, मुझे ना रूह अफ़ज़ा वगैरह उतना पसंद नहीं है, तो मैं तो बस मैं ज़्यादातर नींबू पानी या ग्लूकोज यही पीती हूँ। तो तानिया ना अपने लिए मतलब नींबू पानी निकाली तो मैंने पी लिया ना, तो बोले मम्मी आपने क्यों पिया, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगा था, गर्मी इतना है ना, कंठ बहुत सूखता है और बहुत प्यास भी लगता है। तो बस नींबू पानी मैंने पिया, बच्चे लोगों ने भी पिया। उसके बाद तो मैं जो खाना बना रही हूँ बना ही रही थी। और जो मिर्ची और लहसुन जो कूट के रखा था वो अच्छे से भून गया, तो मैंने डाला प्याज। प्याज भी जब थोड़ा सा ब्राउन हो गया तो मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी और ये मिर्च पाउडर। तो ये मिर्च पाउडर तीखा वाला नहीं है, ये जो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर होता है ना वो है, वो बहुत ही हल्का तीखापन होता है उसमें। उसके बाद मैंने इसमें दो टमाटर डाले हैं।
और उसमें मैं नमक डाल के और हल्का सा पानी डाल के इसको मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन टमाटर के पेस्ट से ज़्यादा ना टमाटर कट करके हम डालते हैं ना, वो ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, स्वाद अलग आता है। और उसको कम करके फ्लेम को और नमक डाल के पानी डाल के छोड़ने से ये एकदम गल जाएगा और इसे तब अच्छे से गला देना टमाटर को, पूरा एकदम मिक्स हो जाए पेस्ट जैसा ही। पेस्ट नहीं बनाना है, बस कट करके डालना है, ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। उसके बाद इसे मैं, आप देख ही रहे होंगे ना इसमें कितना अच्छा से मिक्स हो चुका है टमाटर। और फिर मैंने डाला है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, ज़्यादा नहीं। अब उसको भी अच्छे से जब पक जाएगा तो फिर मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच दही। दही से एक तो टेस्ट भी अच्छा आता है, दूसरा कि एक जो पालक का अपना कड़वापन होता है ना हल्का हल्का, वो भी ख़त्म हो जाता है और टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। इसलिए मैंने दो चम्मच इसमें दही डाला है। और ये जो दही था ना, काफ़ी क्रीमी दही था ना, इस वजह से पालक पनीर का टेस्ट मतलब, और ये भी बहुत ज़्यादा क्रीमी क्रीमी सा लग रहा था। फिर इसे मैंने अच्छे से भून लिया। जब भुन गया तो ये जो पालक का जो पेस्ट मैंने बना के रखा था वो मैंने इस मसाले में डाल दिया है। और वो काफ़ी देर तक, करीबन दस मिनट तक मैं पालक और मसालों को साथ में भूनूंगी। खुले में ढकना नहीं है, बस ऐसे ही भूनना है ताकि पालक और मसाला अच्छे से भुन जाए। उसके बाद फिर अपने जितना चाहिए उस हिसाब से मैं इसमें पानी डाल दूँगी। तो इसमें थोड़ा सा और पानी जाता। तो ये देखिए अब ये पानी से मैंने डाल दिया। इसको मैं अब कुछ देर पकने के लिए ग्रेवी को छोड़ दूँगी। जब अच्छे से ग्रेवी पक जाएगा ना तब फिर मैं इसमें पनीर डालूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे ग्रेवी अच्छे से पक चुका है, पालक का जो ग्रेवी है वो अच्छे से पक चुका था। तो मैंने इसमें डाल दिया है पनीर। अब पनीर डालने के बाद मैं इसको ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी, ज़्यादा नहीं, बस पाँच मिनट, ताकि जो पनीर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद एट लास्ट मैं इसमें डालूँगी धनिया पत्ता। और धनिया पत्ता डालने के बाद मैं बस दो मिनट इसको चलाऊँगी और उसके बाद मैं इसको बस उतार दूँगी। ये देखिए ये पक के तैयार हो चुका है, कितना थिक भी हो चुका है, तो बिल्कुल ऐसा ही चाहिए। और उसके बाद फिर मैं इसको कर दूँगी एक सर्विंग बॉल में खाली। और फिर मैं गैस वगैरह जो है आफ्टरनून की किचन क्लीनिंग, खाना बन गया तो वही काम करना है, किचन क्लीनिंग करना है। तो अभी गैस पे जो चढ़ा हुआ है वो वहाँ पे मैंने फ्राइड राइस चढ़ाया हुआ है, बस सिंपल प्लेन फ्राइड राइस है, कोई मतलब वैसा वाला फ्राइड राइस नहीं था। और ये देखिए यहाँ पे पालक पनीर भी कितना यम्मी है, मुझे से बन के तैयार हो चुका है, देख के भी लग रहा था ना कितना यम्मी था। और यहाँ देखिए कितना सारा बर्तन निकला है, जबकि मैं हाथों हाथ बर्तन धोए जा रही थी फिर भी बर्तन कितना ज़्यादा निकल चुका है। और इधर मैंने फ्राइड राइस चढ़ाया है, वो भी अभी तक पका नहीं है, जब तक मैं बर्तन धोऊंगी तब तक वो भी पक जाएगा, फिर मैं उसको भी गैस वगैरह को भी सारा को क्लीन कर लूँगी। तो फ्राइड राइस मैंने बहुत सिंपल वाला बनाया है कि बच्चे लोगों ने कहा ना, मैंने पहले सोचा कि मैं ना पराठा या फिर ऐसा कुछ बना लूँगी, तो बच्चे बोले नहीं चावल खाने का मन है, लेकिन प्लेन चावल कोई पसंद ही नहीं करता है पालक पनीर के साथ में, या तो रोटी रोटी भी नहीं, पराठा, नान, पूड़ी, ये सब पालक पनीर पे बच्चे पसंद करते हैं, या तो फिर फ्राइड राइस ये सब। तो इसीलिए मैंने दो, अभी रात में तो मैं पराठा वगैरह बना लूँगी, लेकिन अभी मॉर्निंग दोपहर में मतलब लंच में मैं पालक पनीर के साथ ना फ्राइड राइस बना रही हूँ, वो भी सिंपल वाला, जैसे कि इसमें घी डाला, उसमें खड़े मसाले डाल के, काजू किशमिश डाल के मैंने भून लिया, फिर मैंने चावल डाला, चावल भून के मैंने पानी डाल के नमक चीनी डाल के बस सीटी लगवा दूँगी, दो सीटी, और बस ये बन के पुलाव तैयार। सिंपल सा प्लेन सा, बच्चे भी खुश, खाने में टेस्ट तो लगता ही लगता है। एकदम सिंपल फ्राइड राइस बनाया है।
और उस वो बन जाएगा, तब तक वहाँ बन रहा है, सीटी लग रही है, तब तक मेरे यहाँ पे बर्तन भी धुल रहे हैं। और अभी इतना ज़्यादा गर्मी लग रहा था ना, वो नींबू पानी तानिया ने बनाया था ना, तो एक गिलास मैंने पिया और बचा हुआ था ना वो भी मैंने सारा पी लिया। मतलब आजकल तो ऐसा लग रहा है ना गर्मी में नींबू पानी मतलब एक सहारा हो गया है कि मुझे ना ऐसे रूह अफ़ज़ा वगैरह ये सब उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता, मैं उतना कि मुझे पसंद ही नहीं आता है। मुझे ना बस नींबू पानी या ग्लूकोज यही सब अच्छा लगता है, ज़्यादातर तो नींबू पानी ही मैं बनाती हूँ अपने लिए। एक तो मतलब खट्टा खट्टा टेस्ट आता है इस वजह से भी और अच्छा भी रहता है। तो देखिए यहाँ पे बर्तन भी सारा धुल चुका है, अब फ्राइड राइस भी बन चुका है। तो अब मैं गैस वगैरह सबको अच्छे से क्लीन कर लूँगी। तो सारा कुछ क्लीन करने के बाद ये कुछ देर बाद का हाथ पाँव धोया, ये बहुत ज़्यादा गर्मी लग रहा था। और अब मैं यहाँ पे खाना निकाल रही हूँ खाने के लिए। तो ये देखिए सिंपल प्लेन फ्राइड राइस बन के हो गया तैयार। सिंपल था लेकिन काफ़ी टेस्टी लग रहा था, बच्चे भी खुश, तो सारा मतलब बच्चे खुश हो जाते हैं खाना खा के, तो फिर हमें तो खुशी होती है कि हमने जो बनाया, जितना मेहनत किया, सब सफल हुआ। तो बस यही आज का खाना रहेगा, सिंपल सा फ्राइड राइस और पालक पनीर, और साथ में मैं प्याज ले लूँगी। तो I hope आप लोग को आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मतलब सिंपल सा एक, ज़्यादा कुछ नहीं, बस afternoon routine मैंने शेयर किया आप लोगों के साथ में और लंच रेसिपी शेयर किया पालक पनीर, बस ज़्यादा कुछ नहीं है। तो I hope आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आप लोग को यह वीडियो कैसी लगी। आपके कमेंट देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है और बहुत खुशी भी मिलती है, तो आप लोग अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और देखिए ये दोपहर का खाना मैंने ले लिया और साथ में मैं ना प्याज ले लूँगी। मुझे ना आजकल गर्मी के मौसम में मैं प्याज ज़रूर खाती हूँ और ऐसे ही मुझे प्याज खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस मैं करती हूँ अपने वीडियो को यहीं पे एंड और मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।